Nmaskar doston, मेरा नाम है Sumit और स्वागत है आप लोग का मेरे इस YouTube channel its sumit kumar की एक और नई video में। आ, दोस्तों क्या रहता है कि व्यक्ति के पास जितना होता है ना उतना ही ज़्यादा और उसे चाहिए होता है। सो, अगर आपकी कार में अगर कुछ इस तरीके का म्यूज़िक प्लेयर है या केवल ऐसा म्यूज़िक प्लेयर जिसमें कि आपका ब्लूटूथ कनेक्ट हो जाए और आपको एक इस तरीके का जो माइक है कॉल करने के लिए वो मिल जाए, तो आप मतलब बिना पैसे खर्च किए भी एक केवल मोबाइल स्टैंड पर अपना फ़ोन लगा करके और जो बड़ी-बड़ी गाड़ियों में Android Auto वाला जो सिस्टम होता है ना वो यूज़ कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं वो सारी बातें मैं इस वाली video में बताऊंगा और आपको बताऊंगा कि आप फुल्ली एक मतलब काफ़ी ज़्यादा अच्छा इंफोटेनमेंट टच जैसा एक्सपीरियंस अपनी कार में कैसे ले सकते हैं इस तरीके का नॉन टच सिस्टम होते हुए भी। सो, फ़िलहाल मैं अपनी गाड़ी में बैठा हूँ, ये है tata tiago 2019 वेरिएंट और इसमें जो म्यूज़िक सिस्टम है ये हार्मन कार्डोन का म्यूज़िक सिस्टम है और ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा तगड़ी वॉइस देता है। लेकिन केवल टच स्क्रीन का यूज़ करने के लिए लोग बाग इसे अपडेट करवा लेते हैं और इसकी जो अच्छी क्वालिटी है साउंड की उसे खो देते हैं और एक डाउन साइड मतलब एक बुरी साउंड क्वालिटी की तरफ अग्रसर होते हैं। सो, उससे बचने के लिए मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो मैं इस समय आ चुका हूँ अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर और मेरा जो म्यूज़िक सिस्टम है ये इस समय ऑन है और मैंने इसे ब्लूटूथ से कनेक्ट करके रखा हुआ है। यहाँ पर बैटरी और वगैरह सब कुछ शो हो रहा है अच्छे तरीके से आप देख सकते हैं। सो, आपको सबसे पहले जाना है अपने प्ले स्टोर पर और प्ले स्टोर पर आपको ऊपर की तरफ सर्च करना है Android Auto। Video को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपको दिक्कत आने ही वाली है। सो, आपको यहाँ पर दो ऐप देखने को मिल रहे होंगे। पहला आपको Android Auto Google Maps देखने को मिलेगा जो कि आपके फ़ोन में ऑलरेडी है, इसे आपको अपडेट करके रखना है प्रॉपर जितना भी है। और दूसरा आपको Android Auto for phone screen करके देखने को मिलेगा, इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। ये एक्चुअल ऐप है, बहुत छोटा सा ऐप है, एट सेवेंटी फोर के बी का है, एक एम बी भी आपको इसमें पूरा खर्च नहीं करना पड़ेगा। हालांकि इसकी जो रेटिंग्स है ये 2.8 है, लेकिन ये यूज़ करने में काफ़ी अच्छा है। सो, वैसे इसमें जो जो चीज़ आपको देखने को मिलती है ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आप Google Map वगैरह डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उन चीज़ों में और इन चीज़ों में फ़र्क क्या है कि आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी ज़्यादा छोटे-छोटे से ऐप हैं और जब आप Google Map को वैसे अगर खोलते हैं नॉर्मली तो आपको काफ़ी ज़्यादा छोटा-छोटा सा देखने को मिलेगा, टाइप करने के लिए काफ़ी कम कम सा देखने को मिलेगा, छोटा एरिया देखने को मिलेगा। तो इसमें सब कुछ बड़ा-बड़ा सा एकदम, समझ रहे हो। तो इसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल होने में आपको 2 मिनट का भी समय नहीं लगेगा। ये अभी डाउनलोड होता है। सो ये डाउनलोड हो भी चुका है और ये इंस्टॉल हो भी चुका है। इंस्टॉल होने के बाद इसे आपको ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके से इसका लोगो आपको देखने को मिलेगा। और फिर जैसे ही ये ओपन होगा इसमें कुछ आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ये ऑटोमेटिकली आपकी जो आईडी वगैरह है ये कुछ ऑप्शन मांगेगा, सो वो आपको अलाउ कर देना है और इसमें आपको अपने गूगल आईडी से लॉगिन कर लेना है। उसके बाद आपको साइड में कुछ इस तरीके की सेटिंग्स देखने को मिल जाएगी। सेटिंग में आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे कि connect with a USB cable, यहाँ पर आप देख सकते हैं यूएसबी केबल आपको जो ऑप्शन जो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है उससे भी आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं और ब्लूटूथ के द्वारा भी कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी इसमें छोटे-मोटे बहुत सारी सेटिंग्स है। आप जब इसे खोलें तो इन सारी चीज़ों को देख सकते हैं। जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको एक ऑटो लॉन्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है कि जब भी आप इसे ऑन करें तो आपका जो ब्लूटूथ है आपकी गाड़ी से ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाए करके, तो आप इसे चाहें तो यहाँ से ऑन करके रख सकते हैं। कनेक्ट नेक्स्ट करके आपका ब्लूटूथ यहाँ पर दिखा दे रहा है, तो कनेक्ट नेक्स्ट से मैंने इसे मैच कर दिया है, पेयर कर दिया है, यूज़ ब्लूटूथ का ऑप्शन ऑन कर दिया है, सब कुछ ऑन कर दिया है, ठीक है। सो हम इसे खोल लेते हैं। खोलने के बाद आप इसमें, आप इसे कुछ इस तरीके से लैंडस्केप मोड में यदि यूज़ करेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। और यहाँ पर कुछ इस तरीके से इसकी प्लेसमेंट होगी। प्लेसमेंट मतलब आप अपने एक मोबाइल होल्डर नॉर्मली हज़ार पाँच सौ रुपये का एक अच्छी क्वालिटी का मोबाइल होल्डर आपको आ जाएगा, उसमें आप इसे होल्ड कर लें और आप इसे चाहें तो अपने चार्जर से यहाँ पर आपकी जो केबल है वो भी स्टिक करके रख सकते हैं, तो आपको बैटरी डाउन होने का भी डर नहीं रहेगा। उसके बाद आप इसमें क्या जो मेन चीज़ें हैं गाड़ी चलाते समय जो सभी लोग करते हैं वो है म्यूज़िक का सिस्टम। तो आप इसमें वैसे यहाँ पर आपको Google Play music, podcast, Telegram का ऑप्शन देखने को मिलता है, लेकिन सेटिंग्स पर से आप इससे डिफ़ॉल्ट म्यूज़िक जब जो भी आपके ऐप में चल रहा होगा वो भी आप यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आप वो सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। अगली चीज़ आप इसमें यहाँ पर कॉल वगैरह जो है, आप किसी को कॉल करना चाहते हैं, आपके कॉन्टैक्ट में से डायल नंबर करना चाहते हैं या रिसेंट आपने जिस किसी को कॉल किया, आपकी कॉल हिस्ट्री वगैरह, वो सारी चीज़ें यहाँ पर शो हो जाएंगी और उन्हें भी आप अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप बस आपके पास गाड़ी में कुछ इस तरीके का माइक होना ज़रूरी है जिससे कि आप अपनी ऑडियो ट्रांसफ़र कर सकें। अगला फीचर जो कि काफ़ी ज़्यादा हैंडी है और जो यूज़फुल रहता है वो है Google maps का सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिल जाता है। आप देख सकते हैं, आप कहीं ना भी जाएं तो आपको ये आपकी डिफ़ॉल्ट लोकेशन दिखाता है और ये थोड़ा सा एकदम मस्त थ्री डी से वे में दिखाता है, तो देखने में भी अच्छा लगता है। यहाँ पर आपको वॉइस कमांड का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। कुछ भी नहीं करना है, सीधा आपको बोलना है नेविगेट टू इंदौर। तो जैसे मैंने यहाँ पर बोला कि इंदौर का लोकेशन बताओ, तो इसने इंदौर के लिए अपने आप ही नेविगेशन ऑन कर दिया है और यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा हैंडी सा बड़ा सा नेविगेशन का बटन देखने को मिल जाता है और इसने इंदौर के लिए रास्ता यहाँ पर बना दिया है। अब ये कुछ इस तरीके से रहेगा तो काफ़ी अच्छा देखने में भी लगेगा और इसे आप इस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं जब आप चाहें तो। तो ये भी बढ़िया है, मतलब काफ़ी अच्छा खासा इसमें आपको सिस्टम देखने को मिल जाता है। जो इसका डिफ़ॉल्ट ऐप है कनेक्ट नेक्स्ट, उससे तो लाख गुना अच्छा देखने को मिल जाता है। अगर आप इसे यूज़ नहीं भी करना चाहते हो तो आप अपने फ़ोन को नॉर्मली यूज़ कर सकते हैं Google maps की हेल्प से। सो, इसमें आपको सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं, वाईफाई, ब्लूटूथ, बैटरी वगैरह सब कुछ प्रॉपरली आपको बताएगा और आप इसे अच्छे से यूज़ करें अगर आपके पास इस तरीके का सिस्टम है और आप अपग्रेड नहीं करवाना चाहते हैं केवल म्यूज़िक सिस्टम की साउंड क्वालिटी के कारण। बाकी इतना ही था इस वाली वीडियो में। आप लोग को यदि वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा इस वाले चैनल को इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए। और वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलूंगा आपसे अगली वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।